पर जयराम जी, जहां एक तरफ BJP पे आरोप लगता है कि वो जमीन पर चीजों को पोलराइज करने की कोशिश कर रही है, वहीं Congress पर आरोप यह लगता है कि आप मोदी की शक्ल दिखाकर अल्पसंख्यकों को खास तौर से खौफजदा करने की कोशिश कर रहे हैं कि Congress को वोट दो वरना मोदी आ जाएगा। तो ये तो सकारात्मक राजनीति नहीं है, ये तो नकारात्मक राजनीति है।
देखिए, हमें हमारी मजबूरी है कि हमें Narendra Modi जी के बारे में बात करना है क्योंकि वो प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार हैं। और मैंने बार बार कोशिश की है कि जैसा कि इन्होंने कहा, मैंने मैं व्यक्तिगत मेरी व्यक्तिगत अनुभव सुनिए ना, मैंने बार बार कोशिश की है कि कुछ जो रोजाना मुद्दे आते हैं तू तू मैं मैं के मुद्दे, उससे हटकर जैसा कि Amit Shah जी ने कहा विकास के मुद्दे पर हम बात करें।
आप ही सबसे ज्यादा उनको भला बुरा आप ही कहते हैं। नहीं, वो मोदी को फासिस्ट कौन कहता है, डिक्टेटर कौन कहता है?
पर उस पर उस पर तो बात नहीं हो रही है, उस पर तो बात होती ही नहीं है।
वो तो आप कहते हैं। नहीं नहीं, क्योंकि आप कहते हैं मोदी को फासिस्ट, आप पुकारते हैं उनको डिक्टेटर।
नहीं, वो फासिस्ट फासिस्ट है या डिक्टेटर, देखिए बारह तेरह साल से किस तरह से उन्होंने शासन चलाया है, किस तरह से उन्होंने विधायकों को असेंबली से बाहर हटाया है, सब लोग देखे हैं।
करते हैं कि नहीं करते हैं?
और फासिस्ट कहना, डिक्टेटर कहना, भस्मासुर कहना, ये राजनीति की भाषा है, ये चलती रहती है। पर मैं
और वो वो तो तू मैं मैं नहीं है।
देखिए, तू तू मैं मैं आप भी नहीं नहीं तू तू मैं मैं होता रहता है, पर हमने और मैंने खुद प्रयास की है।
हाँ जयराम भाई,
दो हज़ार चार में BJP की रणनीति इंडिया शाइनिंग के आधार पर चली थी, दो हज़ार चौदह की रणनीति Gujarat शाइनिंग के आधार पर चल रहा है। तो क्या वाकई में Gujarat शाइनिंग है? Gujarat शाइनिंग में क्या कमियां हैं, Gujarat शाइनिंग की क्या उपलब्धियां हैं, उस पर हम विचार करने के लिए तैयार हैं। पर दूसरे पक्ष से भी कुछ रिस्पॉन्स तो आना चाहिए ना।
चलिए सवाल खड़ा करते हैं Amit Shah के सामने, क्योंकि जब हम Gujarat शाइनिंग की बात करते हैं अमित भाई, तो लगता है कि कुछ जो उद्योगपति हैं, बड़े बड़े औद्योगिक घराने हैं, वो तो बड़ा जबरदस्त शाइन कर रहे हैं मोदी के राज में, लेकिन जितने भी सोशल और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिसेस हैं, और बहुत आंकड़े हैं मेरे पास जो दिखाते हैं कि अभी भी कुपोषण के मामले में आ, हर तरह का आप ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स उठा लीजिए, उसमें Gujarat बहुत पिछड़ता है। तो ऐसा क्यों होता है कि मोदी के राज में इंडस्ट्रियल ग्रोथ तो बहुत तेजी से होती है, लेकिन ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिसेस पिछड़ रहे हैं, छोटे छोटे राज्यों की तुलना में पिछड़ रहे हैं, पिछड़े हुए राज्यों की तुलना में पिछड़ रहे हैं?
आपका सवाल दो पार्ट में है। पहला, पहले आपने कहा कि भाई मोदी के राज में कुछ इंडस्ट्रियलिस्ट ही चमक रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, आंकड़ों की जंगल में मत उलझिए, जयराम जी करेंगे वो, मगर पूरे ऑडियंस को मेरा चैलेंज है, Gujarat के किसी भी गांव में आप जाइए, किसी भी समय जाइए, थ्री फेस अनइंटरप्ट पावर चौबीस घंटे नहीं मिलती है तो मोदी को वोट मत दीजिएगा।
चौबीस कलाक बिजली, चौबीस घंटे बिजली, एक ही स्टेट ऐसा है जहां पर Gujarat में मिल रही है। इसको आप डेवलपमेंट नहीं कहेंगे? जब हमने टेक ओवर किया, ग्यारह हजार गांवों में टैंकर से पानी जाता था, आज सिर्फ सात गांवों में टैंकर पे पानी जाता है। इसको डेवलपमेंट नहीं कहेंगे आप? जब हमने टेक ओवर किया, भूजल का स्तर जो था उसमें बाईस फुट पानी का स्तर ऊपर आया है। इसको आप डेवलपमेंट नहीं कहेंगे? हमारे टेकअप करने के बाद जंगल बड़े हैं, इसको आप डेवलपमेंट नहीं कहेंगे? हमारे टेकअप करने के बाद गरीबी कम हुई है और कुपोषण भी कम हुआ है, लगभग पैंतीस प्रतिशत फर्क आया है। और इसके लिए भी योजनाएं बनी है। आने वाले दो तीन साल में हम नेशनल एवरेज को मैच कर जाएंगे, क्योंकि काफी लंबे अरसे तक Gujarat में भी देश की तरह Congress का शासन रहा है। हमें जो आगे, आ, आगे से जो मिला है उसको मेकअप करने में थोड़ा समय लग रहा है, मगर ये बातें नहीं है। अट्ठानवे प्रतिशत गांव रोड से जुड़ चुके हैं, अट्ठानवे प्रतिशत। पंद्रह मिनट की एवरेज से एक सौ आठ की सुविधा गांव के लोगों के लिए उपलब्ध है। एक भी गांव ऐसा नहीं है जहां मोदी जी का शासन आने के बाद तीन से कम कमरे बने हैं। एक भी कमरा ऐसा नहीं है जिसके लिए शिक्षक उपलब्ध नहीं है। ये क्या डेवलपमेंट नहीं है?
अमित भाई,
ये, ये एक सुन लीजिए जरा, आप एक सेंटेंस में बहुत बड़ी बात कर देते हैं, इसलिए मैं डिटेल जवाब देना चाहता
पर ये तो कमर्शियल हो गया अमित जी, ये तो कमर्शियल हो रहा है।
हूं। स्कूल में क्या कॉमर्शियल होगा जी? पीने के पानी में क्या कॉमर्शियल होगा?
नहीं, अब मैं आपको सही आंकड़े बताऊं,
नहीं मैं कुछ आपने कुछ
नहीं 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 नहीं
मैं आपको सही आंकड़े बताऊं, आप सुनने के लिए
आंकड़े गिनाए।
जयराम भाई, गरीब के जयराम ज, ज, मैं तैयार हूं, पहले आप मुझे सुन लीजिए।
तैयार हैं? आप सुनने के लिए तैयार हैं? हाँ, मैं सुन रहा हूँ, बहुत बार सुना हूं मैं।
गरीब के घर में बिजली घर पहुंचाने को आप कॉमर्शियल कहते हैं तो भगवान ही बचाए Congress पार्टी को। बिजली पहुंचाना कोई कॉमर्शियल बात नहीं है, ये विकास से जुड़ी हुई बात है। गांवों को रोड के रोड से जोड़ना कोई कॉमर्शियल बात नहीं है। पानी का स्तर ऊपर लाना कोई कॉमर्शियल बात नहीं है। एक सौ एक सौ एक मिनट, एक सौ आठ की सुविधाओं को गरीब लोगों तक पहुंचाना कोई कॉमर्शियल बात नहीं है।
Amit Shah साहब,
जहां तक आपने कुपोषण का सवाल किया, ह्यूमन इंडेक्स का सवाल किया, वो निश्चित है कि हम थोड़े पिछड़े हैं, मैं इसकी बात का स्वीकार भी करता हूं, मगर उसमें भी दो हज़ार छह से दो हज़ार बारह तक के ग्यारह तक के आंकड़ों में काफी बड़ा अंतर आया, काफी।
आपने कई आंकड़े सुनाए गिन के, मैं भी आपको तीन आंकड़े गिन के सुनाता हूं। दो हज़ार ग्यारह की इंडिया ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट ये कहती है कि जहां तक ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का सवाल है, पहले राज्य पांचवें नंबर पर था उन्नीस सौ छियानवे में, दो हज़ार छह आते आते वो नवे नंबर पर आ गया। चाइल्ड माल न्यूट्रिशन की बात की जाए तो उनहत्तर फीसदी जो बच्चे हैं वो अनीमिक हैं Gujarat के, चौवालीस पॉइंट छह परसेंट मैलनरिश्ड हैं।
जितने भी शेड्यूल्ड कास्ट के, शेड्यूल्ड ट्राइब के हेल्थ इंडिकेटर्स हैं वो राष्ट्रीय स्तर से खराब हैं। तो एक तबका है Gujarat का जो शाइन कर रहा है, लेकिन जो नीचे के लोग हैं उनका क्या?
ये केंद्र सरकार के आंकड़े हैं ना, ये इस पर भरोसा नहीं रखते हैं, ये उनके आंकड़े पर भरोसा रखेंगे वो, उनके वो उनके आंकड़े देंगे अभी।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। ये जो आंकड़े ये जो आंकड़े हैं वो आंकड़े तथ्य के आधार पर नहीं है, एक सैंपल सर्वे होता है और सैंपल सर्वे को बड़ा बनाकर ये आंकड़े बनाते हैं बनाते हैं मतलब एक स्टेटिस्टिक के आधार पर बनाते हैं। मैं इस, इसको इसको कोई चैलेंज करना नहीं नहीं, इसीलिए तो मैं कह रहा हूं भाई।
जयराम जी ही बनाते हैं।
अमित, एक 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 मिनट, नहीं नहीं सुनिए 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 ना, एक मिनट एक मिनट।
चलिए, आपने मेरा काम पूरा कर दिया,
आपने काफी कुछ Gujarat की उपलब्धियों पर आपने कुछ कहा है, मैं एक बात बता दूं आपको, सवाल नहीं है कि Gujarat में विकास हुआ है कि नहीं, सब लोग स्वीकारते हैं, मैं पहला व्यक्ति हूं जो स्वीकारेगा कि Gujarat में विकास हुआ है।
चले मुझे आनंद हुआ,
उन्नीस सौ अस्सी में उन्नीस सौ अस्सी में उन्नीस सौ अस्सी में Gujarat हिंदुस्तान में चौथे नंबर पर था पर कैपिटा इनकम। एक आंकड़ा आपने विकास को जो दर्शाता है, चौथे नंबर पर था। दो हज़ार बारह में Gujarat तीसरे नंबर पर है, ठीक है, चार से तीन आए हैं। तमिलनाडु आठवें नंबर पर था, पांचवें नंबर पर आया है। केरल सातवें नंबर पर था, चारवें चौथा नंबर पर आया है। तो ये बात नहीं है कि Gujarat में विकास नहीं हो रहा। ये बात कहना कि हिंदुस्तान में सिर्फ एक ही Gujarat मॉडल काम करेगा और जो शाइन करता है वो सिर्फ Gujarat मॉडल है, मैं इसका खंडन करता हूं। हमारे देश में केरला का मॉडल है, तमिलनाडु का मॉडल है। अभी पिछले दस साल में, अभी हालांकि आप अभी उनसे अलग हो गए हैं, पर बिहार में भी विकास दिखाई दे रहा है और आप उस गठबंधन सरकार के एक अंग थे। तो ये बात कहना, हम ये नहीं इनकार रहे हैं कि Gujarat में विकास नहीं हुआ है, कनेक्टिविटी बढ़ा है, बिजली की स्थिति में सुधार आई है, ये बात सही है। पर जो अभी Rahul Kanwal जी ने उठाया है, सामाजिक जो सूचक है, सोशल इंडिकेटर्स है, उसमें और कुछ करना बाकी है। हो रहा है, प्रयास तो हो रही है। लिंग लिंग सुनिए ना, लिंग सुनिए ना, लिंग अनुपात देखिए।
परिणाम भी मिल रहे हैं, परिणाम भी मिल रहे हैं।
लिंग अनुपात के मामले में हम लोग सब पंजाब और हरियाणा की आलोचना करते हैं। हम लोग कहते हैं कि पंजाब में लिंग अनुपात बहुत बिगड़ गया है। हम कहते हैं कि हरियाणा में लिंग अनुपात इतना बिगड़ गया है कि लड़कियों का जो आबादी है घटी है। क्या आप जानते हैं अमित जी, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में लिंग अनुपात Gujarat में हरियाणा के समान हो गया है। ये क्यों हो रहा है?
मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपकी वजह से हो रहा है, पर मैं ये कह रहा हूं कि जो विकास का दावा करते हैं आप, विकास की वकालत करते हैं, वो एक सीमित नजरिए से आप करते हैं।
बड़ा डर डर के हमला कर रहे हैं आप, Amit Shah से खौफजदा हैं आप भी, थोड़ा डर डर के हमला कर रहे हैं।
हा? नहीं, हमला नहीं कर रहा हूं मैं, हमला नहीं कर रहा हूं मैं हमला नहीं कर रहा हूं मैं ये कह रहा हूं कि ये जो ये जो कह रहे हैं वो पूरा पिक्चर नहीं दे रहे।
नहीं, इनकी बात समाप्त हो जाए बाद में मैं तो।
नहीं, पर एक आंकड़ा मैं उनके पक्ष की तरफ से आपकी तरफ रखता हूं। सच्चर कमेटी के अगर हम आंकड़े उठाते हैं और मुसलमानों की बात करते हैं तो दिखता है कि लिटरेसी रेट जो है मुसलमानों का Gujarat में वो बाकी राज्यों से और Congress शासित राज्यों से ज्यादा है।
ठीक है, बताइए।
तिहत्तर दशमलव पांच फीसदी मुसलमान Gujarat के शिक्षित हैं, ये सच्चर कमेटी कहती है। पर कैपिटा इनकम ज्यादा है मुसलमानों का अर्बन एरियाज में, आठ सौ पचहत्तर रुपए है, नेशनल एवरेज आठ सौ चार रुपए है। और पश्चिम बंगाल से कंपेयर कीजिए, किसी भी महाराष्ट्र से कंपेयर कीजिए, वहां पर गवर्नमेंट जॉब्स मुसलमानों की ज्यादा है। तो ये जो Congress बार बार दिखाती है, दर्शाती है कि मुसलमान सुरक्षित नहीं है मोदी के राज में, आप ही की सरकारी आंकड़े दिखाते हैं कि ऐसा सच नहीं है।
Gujarat में एक सौ बयासी विधायक हैं, उनमें से कितने मुसलमान हैं बताइए,
क्यों नहीं दी टिकट Amit Shah साहब?
बताइए मुझे।
आप आप ही थे इंचार्ज स्ट्रेटेजिस्ट।
आप मुसलमान मुसलमान कह रहे हैं, एक सौ बयासी विधायकों में से नहीं नहीं, आप पूछे ना,
नहीं, पर आपने घुमा दिया, वो तो मैं पूछूंगा उनसे। नहीं नहीं, मैं पूछूंगा उनसे, आप घुमा नहीं सकते ना, ये भी तो हकीकत है। आप दर्शाते हैं कि Gujarat का मुसलमान सुरक्षित नहीं है, तो दीजिए, फिर दीजिए।
मैं इसका मैं इसका जवाब दे सकता हूं, मैं इसका जवाब दूंगा। जहां जो मोटे तौर से आर्थिक स्थिति बेहतर है, वहां मुसलमानों की स्थिति भी बेहतर होती है। जब सच्चर कमेटी, सुनिए ना सुनिए ना नहीं नहीं सुनिए ना सुनिए ना सुनिए ना जब सच्चर कमेटी निकली थी, मैंने एक इसका एक विश्लेषण किया था।
मतलब अगर ह्यूमन डेवलपमेंट भी कमजोर है, वो भी तो मतलब ओवरऑल ह्यूमन डेवलपमेंट हुई ना।
कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश जैसे राज्यों में मुसलमानों की स्थिति बेहतर है, क्योंकि ओवरऑल इकोनॉमिक सिचुएशन जो है वहाँ, लिटरेसी रेट हो या आर्थिक विकास का दर आप देखें, वहाँ ज़्यादा है और फायदा सबको पहुंचा गया। पर पश्चिम बंगाल ने आपका उदाहरण दिया, पश्चिम बंगाल तो Congress राज्य नहीं है, पर आप महाराष्ट्र की राज्य, आप महाराष्ट्र में देखिए ना, महाराष्ट्र में दक्षिण भारत की तुलना में उतना विकास नहीं हो पाया है जितना कि तमिलनाडु या केरल या आंध्रा या कर्नाटक में दिखाई दे रहा है।
महाराष्ट्र
जब मोटे तौर से ये विकास होता है तो मुसलमान भी उसमें भाग।
नहीं, पर नजरिए की भी तो बात है कि अगर ह्यूमन डेवलपमेंट कमजोर है तो वो मोदी की गलती है, मुसलमान अच्छा कर रहा है तो उसका मोदी से कोई लेना देना नहीं।
राहुल जी, राहुल जी मैं राहुल जी मैं एक राहुल जी
मैं आपको एक सवाल पूछ रहा हूं ना, एक सौ बयासी विधायकों में से कितने मुसलमान हैं Gujarat में?
हाँ नहीं, मैं एक सौ बयासी नहीं Amit Shah साहब, मैंने पांच, हाँ पूछिए।
राहुल जी मैं मैं आपको एक बात पूछना चाहता हूं, Gujarat का चुनाव आ रहा है या देश का आ रहा है?
पर आप ही तो Gujarat के मॉडल बात कर रहे हैं, Gujarat shining, Gujarat shining, Gujarat shining आप ही तो कर रहे हैं।
मैंने कभी नहीं कहा, आपने ही शुरू किया, मैंने कभी नहीं कहा चुनाव आ रहा है देश का, देश की जनता निर्णय करने जा रही है दस साल के यूपीए के शासन के आधार पर। यूपीए शासन को, यूपीए को जवाब देना है महंगाई का, यूपीए को जवाब देना है करप्शन का, यूपीए को जवाब देना है संवैधानिक संस्थाओं के हाथ का, यूपीए को देना है जवाब देना है असुरक्षित सीमाओं का, यूपीए को जवाब देना है महिलाओं की सुरक्षा का, यूपीए को जवाब देना है दृढ़ राजकीय इच्छा शक्ति के अभाव वाली परफॉर्मेंस का, यूपीए ने जवाब देना है दो सत्ता के केंद्रों का, और यूपीए ने जवाब देना है उनका नेता कौन है इसका। इसके आधार पर आने वाले दिनों में चुनाव होने जा रहा है। मुझे लगता है राहुल जी कि आप पूरे डिस्कशन को धीरे धीरे Gujarat की ओर जा रहे हो, ले जा रहे हो। मेरा एक विनम्र आपसे निवेदन है, Gujarat का जब चुनाव आएगा तब इस पर भी डट कर चर्चा करेंगे,
नहीं, पर मैं एक सवाल
जो सवाल
डट कर जवाब आप देंगे। पहले जयराम जयराम जी ये जवाब दे कि भाई इतने सारे घपले हो चु, चुके हैं
आपको आपको हर सवाल जो आपने उठाया है, हर सवाल का जवाब जरूर जरूर अभी तो नहीं मिलेगा, पर आपको जरूर चुनाव प्रचार में मिलेगा।
जी, कृपया दे दीजिए आप।
जो सवाल उठाए हैं वो हमारा कर्तव्य बनता है। जो सवाल आपने उठाया है ये कई लोग उठा रहे हैं, ये है ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप उठा रहे हैं, कई लोग उठा रहे हैं और हम जरूर इन सवालों का जवाब, तगड़ा जवाब हम देंगे।
नहीं नहीं मैं
पर आपको भी जवाब देना होगा।
नहीं नहीं
Amit Shah.
आपसे भी कई सवाल उठाए जा रहे हैं।
हम भी देंगे ना, हम भी देंगे जवाब।
आप।